तो हलो दोस्तों गुडबॉड एक कैसे है आप सब और आई हो बढ़िया होगे तो आज की दिन की सुभात चस से हो रही है तो कि आज मौसम बड़ा सोहाना सा है और दो ती दिन से व्लोग भी नहीं आए आप लोग जान देख रहे हैं तो आज काम करते हैं आज कुछ करेंगे तो क्या होगा वह आपको ब्लोग देखते देखते वज़ा चल जाएगा तो पुछ यह कर रहे हैं कि सोच रहे थे कि देको एक तो मौसम अच्छा है कहीं घूमने के लिए सोच रहे थे उरही के अंदर ही अंदर कहीं भार नहीं तो चलते हैं अभी कुछ दिन से ट जैसे भी आएंगे आपको बहुत मज़ा आएगा तो चलते हैं और आपको पूरा दिन दिखाएंगे कि क्या होता है क्या करने वाले आज ब्लोग में यूनिक तो मुझे भी नहीं पता क्या होने वाला है जो भी हो जाए लेकिन चलते हैं दिखते हैं एंज्वाइगरते हैं और मैं उस सबह तो मैंने डिरेक्ट रिक्से से स्टार्ट किया था लेकिन आज मैं उनके घर से स्टार्ट कर रहा हूँ एंट्री देखिया हो एंट्री का इतना चोटा सा घर है और उसके बाद बाहर इनका रिक्सा कड़ा होता है लाइटिंग है मैं भी दिखा रहा हूँ आपको और यह लोग जो इतना मेहनत करते हैं देख रहे हैं कितना मेहनत कर रहे हैं भाईया भी खाना आना खाया सुबह उठके और हाली के हाल जा रहा है रिक्सा चलाने पता नहीं कव लोटें तो मैं आज इनके साथ में रहूंगा इतने समय भी रह सकूँ और इनके साथ ही आपको बताओंगा कि इनकी लाइफ कैसे हो दिए चलते हैं तो जी हां दोस्तों इसी तरीखे से इनका जीवन रहता है और इसी तरीखे 50 यह लोग अपना काम करते रहते हैं जैसे कि कुछ लोग तो सुचुछे हैं अ दिवे खेफी आर की दिप स़्िवार लोग के पास बहुत पैसा होता है एक दिणु में भौट कमा लेते लेकिन रियल यार मैं उनके साथ हूं हो तो मुझे पता है कि इनके पास कैसी कमाई धूप में बरसात हो जो भी हो कैसे ये लोग चलाते हैं जगा-जगा-जाना घु जीएंगे और इनने बहुत मेहनत करते हैं यह लोग तो बस इन लोग लिए एक ही चीज कहना चाहूँगा कि आप लोग कब प्लीस यार कभी भी इनको ये ना बोलें कभी इनको इग्नोर ना करें ये बहुत ही अच्छे इनसान होते हैं ओके तो इनको सपोर्ट करें प्लीस